अगर आप दिल्ली NCR रीजन में अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम, जो कि गवर्नमेंट की काफी पॉपुलर स्कीम है और जहां पर जिन लोगों ने भी अब तक इन्वेस्ट किया था उनको काफी मुनाफा देखने को मिला है। इनफैक्ट जो पैसा उन्होंने लगाया था वहां से डबल से ज्यादा उनको रिटर्न आते हुए देखने को मिला है। तो क्या और कौन से प्रोजेक्ट आने वाले हैं इस पॉलिसी के अंतर्गत, क्या आपको अप्लाई करना चाहिए और कौन सा प्रोजेक्ट आपके लिए बेटर रह सकता है, उसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। और Sahaj Info के जो सब्सक्राइबर हैं उनके लिए कहना चाहूंगा, वो आप देश के किसी भी कोने में हैं, आपके लिए भी ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट रह सकता है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि ये लगभग 30 लाख की रेंज में आपको Gurgaon में घर देखने को मिल सकता है और ड्रॉ के माध्यम से यहाँ पर आपका घर निकलता है, और अगर वो निकलता है तो यहाँ पर आपको काफी अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है और धीरे-धीरे आपका पैसा जाता है। और अगर आप अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम के बारे में जानना चाहते हैं, Haryana affordable housing स्कीम की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो यूट्यूब पे आपको काफी वीडियो मिल जाएंगे जहां पर आप जाके आराम से देख सकते हैं और आप कमेंट करके भी हमसे पूछ सकते हैं। तो इसीलिए हमने ये वीडियो बनाया है ताकि हमारे सभी सब्सक्राइबर को इसका बेनिफिट मिल पाए। एक और चीज बोलना चाहूंगा, हम कोई प्रॉपर्टी डीलर नहीं है, ना ही हम यहाँ से कोई चार्ज करते हैं, यहाँ कोई रिकमेंड करते हैं कि आपको हमारे से ही लेना है। ये सिर्फ आपको बताने का पर्पज है कि एक प्रोडक्ट हमें अच्छा लगा दिल्ली NCR का, जहां पर आप इन्वेस्ट करके अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। यहाँ पर 2 BHK और 3 BHK की बात की जा रही है Gurgaon में, तो सपना भी है लोगों का। और हाल ही में जो प्रोजेक्ट लॉन्च हुए हैं, सोना की बात करें, फर्रुख नगर की बात करें या Gurgaon की बात करें, इनफैक्ट Gurgaon में तो लास्ट प्रोजेक्ट में सिर्फ और सिर्फ कोई 40 के आसपास यूनिट थी जिसमें 18,000 एप्लीकेशन आते हुए देखने को मिली थी और लोगों को शायद मायूसी सामने आते हुए देखने को मिले। तो इंपॉर्टेंट रहेगा कि आने वाले समय में वो 5 ऐसे कौन से प्रोजेक्ट हैं जो कि अभी भी, यहाँ पर हम कोई सोना की बात नहीं करेंगे, फर्रुख नगर की बात नहीं करेंगे, यहाँ क्लियरली बात करेंगे कि अभी भी 5 प्रोजेक्ट Gurgaon में आ सकते हैं जिनका लाइसेंस आ चुका है, रेरा एप्लीकेशन अवेटेड है, और जैसे ही रेरा एप्लीकेशन आएगी तो कहां से आपको पता लगेगा ये पहले समझ लेते हैं। देखो, टीसीपी हरियाणा की वेबसाइट पे आपको जाना है, वहां पर आप क्लियरली जैसा मैंने सर्कल किया हुआ है यहाँ पर, वहां जाके आप अप्लाई अफोर्डेबल हाउसिंग पॉलिसी में क्लिक करेंगे तो वहां पर आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी कि कौन-कौन से प्रोजेक्ट आपके लाइव हैं। मैं कहूंगा कि आप हर हफ्ते या हर 15 दिन में इस वेबसाइट को देखते रहें और वहां पर अगर कोई प्रोजेक्ट लाइव होता है Gurgaon लोकेशन का, जो कि जिनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, तो बिल्कुल आपको अप्लाई करना चाहिए, तो वो एप्लीकेशन आपको लगानी चाहिए। इसके बाद बात कर लेते हैं वो कौन से 4 से 5 प्रोजेक्ट हैं जो कि Gurgaon में आने वाले हैं, जहां पर आपका अच्छा रिटर्न भी आ सकता है। पहले प्रोजेक्ट की बात करें तो Sector 95B में आने वाला है VS town planner private limited. जैसा आप गूगल मैप में भी देख पा रहे हैं, इसके आसपास की अगर मैं बात करूं तो वहां आसपास ऑलरेडी स्कूल्स हैं, कुछ अच्छे प्रोजेक्ट भी सिग्नेचर ग्लोबल की अगर हम बात करें तो वहां पर आपको प्रोजेक्ट देखने को मिलेंगे, और थोड़ी ही दूरी पे 2 किलोमीटर के आसपास डीएलएफ की पूरी टाउनशिप भी है। तो इस प्रोजेक्ट में आप अप्लाई करते हैं, हालांकि ये हमारा नंबर 1 प्रोजेक्ट नहीं है कि इसमें आपको 100% अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि ये थोड़ा सा ऑफ है Gurgaon से।
पटौदी रोड से भी अगर हम बात करें उससे थोड़ा सा आगे निकल जाता है। तो ये एक प्रोजेक्ट है जो कि Gurgaon में जो लोग देख रहे थे अफोर्डेबल हाउसिंग के लिए, वो एक प्रोजेक्ट आने वाला है जिसका लाइसेंस नंबर आ चुका है और रेरा में एप्लीकेशन जैसे ही आएगी फिर ये लाइव हो सकता है। बाकी इसका जो बिल्डर की अगर हम बात करें, एसोसिएटेड है टीडीआई डेवलपर से, जिन्होंने सोनीपत में काफी सिटीज बनाई हैं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आप सिक्योर अपने आप को फील कर सकते हैं और यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको 95 बी में अप्लाई करना है। नेक्स्ट रहेगा वॉल्ट वॉल्ट डेवलपर का जो Sector 92 में है। पिछले के कंपैरिजन में ज्यादा अच्छी लोकेशन है अगर हम बात करें, क्योंकि Sector 92 में है जो कि आसपास काफी प्रोजेक्ट जहां पर डिलीवर प्रोजेक्ट है उसके आसपास है। यहाँ पर मुझे लगता है कि 95 बी के कंपैरिजन में यहाँ पर अगर आपका प्रोजेक्ट मिलता है तो आपको ज्यादा बेनिफिट आते हुए देखने को मिलेगा। यहाँ पर भी आपको थ्री बी एच के और टू बी एच के की यूनिट सामने आते हुए देखने को मिलेंगी। और ये डेवलपर की अगर हम बात करें तो इन्होंने अब तक कमर्शियल प्रोजेक्ट में ज्यादा डेवलपमेंट करी है। 73 सेक्टर एसपीआर रोड की अगर हम बात करें Gurgaon में, जो कि Gurgaon को समझते हैं, तो वहां पर उन्होंने अपनी कुछ कमर्शियल यूनिट इनके अंडर कंस्ट्रक्शन चल रही है। तो ट्रैक रिकॉर्ड है यहाँ पर, हालांकि डिलीवर प्रोडक्ट इनका नहीं है अभी, पर आने वाले समय में क्योंकि ये अफोर्डेबल हाउसिंग पॉलिसी है, गवर्नमेंट की इसमें नजर रहती है, रेरा सर्टिफिकेट आ रहा है, तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो दूसरा प्रोजेक्ट है जिसपे आपको नजर बनाए रखनी है वो वॉल डेवलपर का है Sector 92 में। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो वो आपको जो प्रोजेक्ट ध्यान में रखना है वो सेक्टर नाइनटी 89A में प्रोजेक्ट रहेगा। ये भी पटौदी रोड के आसपास का प्रोजेक्ट है। फरीदाबाद फरीदाबाद बेस्ड डेवलपर है, एक्सपीरियंस है इनको रेजिडेंशियल और कमर्शियल दोनों सेक्टर का। अगर हम बात करें तो ये डेवलपर जैसा आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, तो इस डेवलपर का भी लाइसेंस आ चुका है, जो कि अब ये भी अपना रेरा का वेट कर रहे हैं। और इसके आसपास की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको ग्लोबल सिटी भी यहाँ से काफी दूर नहीं है, यहाँ पर पास देखने को मिलेगी। तो मुझे लगता है कि जितने भी प्रोजेक्ट की हम बात कर रहे हैं, ये प्रोजेक्ट बाकी सभी प्रोजेक्ट अफोर्डेबल हाउसिंग की बात कर रहे हैं यहाँ पर, उनसे सबसे ज्यादा रिटर्न आते हुए देखने को मिल सकता है। और मुझे लगता है कि यहाँ पर एप्लीकेशन भी सबसे ज्यादा आते हुए देखने को मिलेंगी। तो ये एक प्रोजेक्ट नंबर थ्री था जो कि आपका Sector 89A में आ सकता है। आप खुद भी देख सकते हैं, ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन टीसीपी हरियाणा की वेबसाइट पे अवेलेबल है। और वहां पर जो एक लाइसेंस का कॉलम रहता है कि वहां जाके किस किस प्रोजेक्ट को लाइसेंस मिल चुका है, रेरा नंबर कब आ रहा है, वो सारी डिटेल ऑनलाइन अवेलेबल है। तो जरूरी नहीं है कि किसी हमारी आपको वेट करनी है। और जैसा मैंने बोला कि हम कोई प्रॉपर्टी डीलर नहीं है, तो यहाँ पर नेक्स्ट प्रोजेक्ट की अगर मैं बात करूं तो वो रहेगा नानी रिजोर्ट डेवलपर का प्रोजेक्ट है जो कि Sector 95 A में आने वाला है। ये भी थोड़ा लास्ट सेक्टर है Gurgaon की तरफ, जैसे हमने 95 बी की बात करी तो ये 95 ए में आने वाला है। इसके आसपास भी कुछ ऑलरेडी कुछ अफोर्डेबल हाउसिंग चल रहे हैं जहां पर ऑलरेडी आपका 50 टू 55 लाख रुपीस के आसपास प्राइस चल रहा है। और ये भी अगर आपको 25 लाख 30 लाख के आसपास का टू बी एच के और थ्री बी एच के की अगर हम बात करें, टू बी एच के 55 के आसपास वहां पर रेट चल रहा है, तो ये भी निकलता है तो आप उस केस में इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये प्रोजेक्ट नंबर 4 है जहां पर लाइसेंस नंबर आ चुका है, रेरा अवेटेड है। और नानी रिजोर्ट डेवलपर की अगर हम बात करें, ये एसोसिएटेड है आर ओ एफ से, तो इनकी एक ज्वाइंट वेंचर ये बोले या इनसे एसोसिएटेड कंपनी है, तो इनका भी ट्रैक रोड ट्रैक रिकॉर्ड काफी अच्छा है। डेवलपमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से या डेवलपर पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर आपको कोई परेशानी आते हुए देखने को नहीं मिलेगी। तो ये भी एक प्रोजेक्ट है जो कि आप कंसिडर कर सकते हैं। 2025 में ये 4-5 प्रोजेक्ट हैं जो आपको आते हुए देखने को मिलेंगे। इसके बाद नेक्स्ट प्रोजेक्ट की अगर मैं बात करूं, वो दो प्रोजेक्ट्स की बात करना चाहूंगा जो कि जिनका अगर हम बात करें लाइसेंस नंबर काफी पहले आ गया था, तो जल्द में ही इसका रेरा आते हुए देखने को मिल सकता है और पहले ये प्रोजेक्ट आते हुए देखने को मिलेंगे जिनका आपको ड्रॉ सामने आते हुए देखने को मिलेगा। और मुझे ये दोनों प्रोजेक्ट ही पर्सनली पसंद है। दोनों के दोनों की अगर हम बात करें तो 78 और 79 सेक्टर में आने वाला है, जहां पर डीएलएफ, गोदरेज, बेस्टेक काफी अच्छे नामी गिरामी डेवलपर्स की वहां पर कंस्ट्रक्शन चल रही है। हालांकि वहां पर अभी एम्यूनिटीज आपको आते हुए देखने को नहीं मिलेंगी क्योंकि वहां पर अभी थोड़ा सा स्कूल्स को आना है, हॉस्पिटल्स को आना है, शॉपिंग मॉल्स को आना है, तो वहां पर जब ये एरिया निकल के आएगा तो आपको एक अच्छा रिटर्न आते हुए देखने को मिल सकता है। अभी अगर आप विजिट करेंगे तो आपको थोड़ा खाली देखने को मिले। तो यहाँ पर इन दोनों डेवलपर की बात करें तो कहीं ना कहीं इन दोनों का हिस्सेदारी इन दोनों प्रोजेक्ट में, इसीलिए हमने इनको दोनों को इकट्ठे दिखाया है। और इनके जो लाइसेंस आए थे वो लाइसेंस अगर हम बात करें तो 2023 में आ चुके हैं, रेरा अवेटेड है। तो जैसे ही रेरा आएगा इसका, हालांकि काफी समय हो चुका है इसमें, तो ये पहले आपको ये प्रोजेक्ट आते हुए देखने को मिलेंगे। फोरसाइट बिल्डवेल प्राइवेट लिमिटेड और बोक्सा केयर डेवलपर प्राइवेट लिमिटेड, ये दो डेवलपर, इनमें दोनों में हिस्सेदारी है कुछ प्रमोटर्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर इन दोनों प्रोजेक्ट को भी आप कंसिडर कर सकते हैं। जैसा मैंने बोला 79 सेक्टर, 78 सेक्टर है जो कि अभी डेवलपिंग सेक्टर है Gurgaon का। आने वाले समय में यहाँ पर थोड़ा आपको और एक्टिविटी आते हुए देखने को मिलेंगी। तो ये छह प्रोजेक्ट थे, पांच की जगह हमने आपको छह प्रोजेक्ट बताए हैं Gurgaon में अभी जिनको लाइसेंस मिला है और जिनको अभी लॉन्च होना बाकी है। तो मैं देख रहा था कि काफी लोगों का कमेंट भी आ रहा था कि real estate का जो हमने एक वीडियो बनाया था कि आने वाले समय में real estate आपको डाउनफॉल आते हुए देखने को मिल सकता है, और अगर हम बात करें वो 2026 में ऐसा होगा। पर कुछ पॉकेट ऐसी देखने को मिलेंगी या जो अफोर्डेबल हाउसिंग की जो हमने बात करी है, इस प्रोडक्ट में आपको मुनाफा आते हुए देखने को मिल सकता है। एक तो लकी ड्रॉ है तो देखना होगा आपको मिलता है नहीं मिलता है, क्योंकि अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो उस केस में अगर नहीं भी निकलता है तब भी आपका पैसा वापस आ जाता है। ध्यान रखने वाली बात यह है कि हरियाणा, दिल्ली एनसीआर और चंडीगढ़ में। आपके नाम से घर नहीं होना चाहिए, जिनके पास घर नहीं होगा उनको पहली प्रेफरेंस दी जाएगी। तो इसलिए हमने ये वीडियो बनाया कि हमारे जो सब्सक्राइबर आउट ऑफ हरियाणा है, हालांकि इस पॉलिसी में मेरे को थोड़ा सा एक कंसर्न है कि यार जो लोग पंजाब से आते हैं जिनका ऑलरेडी घर है वहां पे, वो तो इसको अप्लाई करके घर ले सकते हैं, पर जिनका छोटा घर है और चाहते हैं कि मैं एक फ्लैट में लेना चाहूँ या सिटी के पास लेना चाहूँ, वो नहीं ले पाते हैं। तो इस पॉलिसी में गवर्नमेंट को ध्यान देना चाहिए, मुझे लगता है इसको ओपन कर देना चाहिए। बाकी पॉलिसी का पर्पस था कि सबको घर मिले, तो डिटेल आप आराम से जाके देख सकते हैं। तो ये छह प्रोजेक्ट्स थे जो कि अफोर्डेबल हाउसिंग में आने वाले हैं। आपका कोई फिर भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। आज का वीडियो हम यही खत्म करते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।